Hey everyone, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम सीखेंगे English to Hindi translate एक स्टोरी के थ्रू। अगर आप अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो मेरी यही रिक्वेस्ट है आपसे कि वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना, बीच में मत छोड़ना। तो आइए ज़्यादा टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का टाइटल है हमारा the hare and the tortoise. One day, एक दिन, वन मीन्स होता है एक, डे मीन्स होता है दिन। वन डे एक दिन, a hare and the tortoise decide to have a race. Hare means होता है खरगोश, आप रैबिट भी बोल सकते हैं। एंड मीन्स होता है और, टॉर्टिस, टॉर्टिस मीन्स होता है कछुआ। डिसाइड, डिसाइड मीन्स होता है फैसला। रेस मीन्स होता है दौड़। एक खरगोश और एक कछुए ने दौड़ लगाने का फैसला किया। The race began, race means होता है दौड़, बिगेन मीन्स होता है शुरू। दौड़ शुरू हुई किसके बीच में? खरगोश और कछुए के। The hare ran very fast. Hare means होता है खरगोश, रैन मीन्स यानी कि दौड़ा, ये रन की सेकेंड फॉर्म है। वेरी मीन्स होता है बहुत एंड फास्ट मीन्स होता है तेज। खरगोश बहुत तेज दौड़ा, खरगोश बहुत तेज दौड़ा। The hare ran very fast. The tortoise moved slowly. Tortoise means होता है कछुआ, मूव मीन्स होता है आगे बढ़ना या हिलना, स्लोली मीन्स धीरे धीरे। कछुए ने धीरे धीरे आगे बढ़ा। The hare look back. Hare means होता है खरगोश, लुक मीन्स होता है देखना, लुक की सेकेंड फॉर्म होती है लुक्ड यानी कि देखा, बैक मीन्स पीछे। खरगोश ने पीछे देखा। The hare looked back. तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारी the tortoise was far behind. Tortoise means होता है कछुआ, वॉज मीन्स होता है था, फार मीन्स होता है बहुत दूर, बिहाइंड मीन्स होता है पीछे। कछुआ बहुत दूर था। जब खरगोश ने देखा तो कछुआ बहुत पीछे था, यानी कि बहुत ज़्यादा दूर था। So he went to sleep. So means होता है तो, ही मीन्स होता है वह, वेंट मीन्स होता है गया। गो है, गो की सेकेंड फॉर्म होती है वेंट यानी कि गया। स्लीप मीन्स होता है सोना। तो वह सो गया। So he went to sleep. किसने सोया? खरगोश ने सोया। The tortoise kept moving slowly but steadily. Tortoise means कछुआ, कीप मीन्स रखना, कीप की सेकेंड फॉर्म की बात करें तो होती है केप्ट यानी कि रखा। मूव, मूव मीन्स होता है हिलना या आगे बढ़ना यानी कि आगे बढ़ता रहा। स्लोली मीन्स धीरे धीरे, बट मीन्स लेकिन, स्टेडली मीन्स होता है स्थिर रूप से। कछुए ने धीरे धीरे स्थिर रूप से आगे बढ़ता रहा। The tortoise kept moving slowly but steadily. When the hare woke up, when means होता है जब, हेयर मीन्स होता है खरगोश, वोकअप मीन्स यानी जागा। जब खरगोश ने जागा, the tortoise had already reach the winning post. Tortoise means होता है कछुआ, ऑलरेडी मीन्स पहले, रीच मीन्स होता है पहुंचना, रीच यानी कि पहुंच गया। विनिंग, विनिंग मीन्स होता है जीत यानी कि विजय, पोस्ट मीन्स पद। तो खरगोश ने देखा कि कछुआ पहले ही विजयी पद पर पहुंच गया। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। The tortoise won the race. Tortoise means कछुआ, वन मीन्स जीत गया, रेस मीन्स दौड़। कछुए ने रेस में जीत गया।
Slow and steady win the race. तो ये थी आज की story. Story कैसी लगी? I am sure आपके लिए story यूजफुल। अगर यूजफुल हो तो Like कीजिए, अपने दोस्तों में Share करिएगा एंड आपको किसी भी टॉपिक की रिलेटेड वीडियो चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो आज की वीडियो पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.